जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, GEOGRAPHY के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। हम लोग GEOGRAPHY के टॉप 400 सवाल तो कर चुके हैं, ये 100 और बचे हैं, तो बस आपको 4 लेक्चर की और देर है, पूरी GEOGRAPHY खत्म। उसके बाद आप मुझे बताइएगा मैं साइंस शुरू करूँ या हिस्ट्री के कराऊँ 5 एम सी क्यू, ठीक है, ये कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताइएगा। बाकी कंप्लीट प्रिपरेशन हमारी study for civil services के ग्रुप्स को ज्वाइन करके आप आर ओ आर ओ की कर सकते हैं एक ही जगह। पूरा सिलेक्शन material, कंप्लीट गाइडेंस हर जगह आपको मिलेगी, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो एग्जाम की प्रिपरेशन में। तो चलिए आज का पहला सवाल है 401, कह रहा है ये झरने और कौन सा झरना कौन सी नदी पे है, ये आपको बताना है। जैसे दूध सागर वाटरफॉल, दुदुमा वाटरफॉल, गोकक वाटरफॉल और जोग वाटरफॉल, ठीक है, कौन सा कहाँ पे है ये आपको बताना है। जैसे दूध सागर वाटरफॉल ये कौन सी नदी किनारे है, मांडवी नदी पे है दूध सागर वाटरफॉल। दुदुमा वाटरफॉल ये मचकुंड नदी पे है, किस पे है, मचकुंड नदी पे। गोकक वाटरफॉल ये घाट प्रभा पर है, घाट प्रभा नदी पे। और वहीं जोग वाटरफॉल जो है ये शरावती नदी पे है, किस पे है, शरावती नदी पे। तो यानी इसका स्टेटमेंट 1 बिल्कुल सही हो जाएगा। इंग्लिश में भी है, फिर से देख लेते हैं। दूध सागर मांडवी नदी, डुडुमा मचकुंड नदी, गोकक आपकी घाट प्रभा नदी और वहीं जोग वाटरफॉल शरावती नदी, ठीक है। चलिए 402, मलेनेशिया द्वीप समूह स्थित है। तो हम लोग ने स्टार्टिंग में करा था पॉलिनेशिया, मलेनेशिया, ऑस्ट्रेलिया, ये सब मैप के थ्रू मैंने आपको दिखाया था। Melanesia island is located Indian Ocean, Pacific Ocean, Atlantic Ocean या आर्कटिक ओशन, ठीक है। तो बेहद आसान है, थोड़ा सा सोचिए इसके बारे में और कमेंट बॉक्स में इसका आंसर दीजिए आप लोग, ये हम लोग कर चुके हैं। 403 नंबर प्रश्न कह रहा है क्षेत्रफल की दृष्टि से निम्नलिखित देशों का सही आरोही क्रम क्या है। Correct ascending order of the following countries in terms of area, ठीक है, असेंडिंग ऑर्डर बताना है, यानी छोटे से बड़ा। Bharat, Brazil, Argentina, Australia, Argentina, Bharat, Australia, Brazil, Australia, Brazil, Bharat, Argentina या ब्राज़ील, अर्जेंटीना, ऑस्ट्रेलिया, भारत। क्या सही क्रम होना चाहिए? तो बेहद आसान प्रश्न है दोस्तों, आपको पता होगा भैया ऑस्ट्रेलिया तो एक कॉन्टिनेंट भी है इटसेल्फ और एक देश भी है, सबसे बड़ा तो ऑस्ट्रेलिया है। उसके बाद ब्राज़ील आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद इंडिया आ जाएगा और उसके बाद अर्जेंटीना आ जाएगा, ठीक है। यानी सही क्रम ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, इंडिया, अर्जेंटीना होना चाहिए, सी होना चाहिए। तो इस तरह के प्रश्न अमूमन आपको एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, तो थोड़ा इसकी प्रैक्टिस जितनी अच्छे से आप कर ले जाएँगे तो काफ़ी बेनिफिट होगा आपको, क्योंकि पेपर बहुत करीब है, जितना तैयारी कर लेंगे उतना अच्छा रहेगा। अगला है, भारत और चीन के अलावा निम्नलिखित देशों में से किस समूह की सीमा म्यांमार से लगती है?
India, other than India and China, which one of the following group countries border with Myanmar? ठीक है, Thailand, Laos, Bangladesh, Thailand, Vietnam, Malaysia, Cambodia, Laos, Malaysia या बांग्लादेश, थाईलैंड, वियतनाम। तो थोड़ा सा सोचिए, एब्जॉर्ब करिए, सवाल हो जाएगा आपसे। तो ये देखिए म्यांमार की बॉर्डर किससे लग रहे हैं आप देख सकते हैं, भारत चाइना को छोड़ के पूछ रहा है तो थाईलैंड है, लाओस से लग रहा है भाई, ठीक है, थाईलैंड से लग रहा है, लाओस से लग रहा है, और ये तो चाइना है आपका, तो उससे तो मतलब नहीं, भारत से मतलब नहीं। और इधर देखिए बांग्लादेश से भी लगता है ना, तो म्यांमार बांग्लादेश है, चाइना है, इंडिया है, थाईलैंड है, लाओस है, वियतनाम है, और लाओस जो है एक लैंडलॉक कंट्री है, ठीक है। लगे यहाँ तो राजधानी भी देख लेते हैं। म्यांमार की राजधानी क्या है? न्यायपित्वा है भैया। बांग्लादेश की ढाका है, पता होगी आपको। अब देखिए थाईलैंड का भी आपको पता होगा, बैंकॉक बोलते हैं भैया, बैंकॉक, ठीक है। लाओस का बहुत आसान है, वियतनाम का तो और ही आसान है, हनोई है वियतनाम का हनोई, और आपका लाओस का वियंतियाने, क्या है? वियंतियाने, ठीक है, याद रखिएगा इसको। और कंबोडिया का फ़ोन पे है ना, फ़ोन पे ऐसे करके, यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा आपके हिसाब से? बांग्लादेश, थाईलैंड, वियतनाम, ठीक है। सॉरी बांग्लादेश थाईलैंड कह रहा हूँ मैं, ये थाईलैंड, लाओस, बांग्लादेश, ठीक है, थाईलैंड, लाओस, बांग्लादेश। वियतनाम कहाँ शेयर करेगा? थाईलैंड है, लाओस है, बांग्लादेश है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन पश्चिम की ओर बहने वाली प्रायद्वीप नदी नहीं है? Which of the following is not a west flowing peninsular river, ठीक है, जो वेस्ट की तरफ नहीं बहती, माही, परियर, सुबर्णरेखा या नर्मदा। देखिए मैप में सुबर्ण रेखा नदी दिख रही है, ये कहाँ बह रही है? ईस्ट की तरफ बह रही है, बे ऑफ बंगाल में बह रही है ना, तो ये नहीं है। बाकी आपको पता होगा नर्मदा है, माही है, परियर, ये सब वेस्ट फ्लोइंग नदी है एक्सेप्ट सुबर्ण रेखा। तो सही आंसर हो गया सुबर्ण रेखा। चलिए 406 नंबर सवाल देख लेते हैं। नर्मदा नदी पश्चिम की ओर बहती है, ठीक है, जबकि अधिकांश अन्य बड़ी प्रायद्वीपीय नदियां पूर्व की ओर बहती हैं, ऐसा क्यों है? Narmada river flow to the west while the most other language most other large peninsular river flow through east. Why? क्या कारण है भैया इसका? नंबर एक, यह एक रेखीय भ्रंश घाटी में स्थित है और विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला के बीच बहती है। भूमि का ढलान मध्य भारत से पश्चिम भारत की ओर है, ठीक। दूसरा ऑप्शन, मतलब इंग्लिश में अगर देखें तो it occupy linear rift valley and flow between Vindhyas and Satpura range. The land slope to the west from central India. तो देखिए दूसरा गलत, ऐसा कुछ नहीं कि ढलान इधर है, जी हाँ ये सही है, सतपुड़ा और विंध्या के बीच में बहती है रिफ्ट वैली के थ्रू, तो ये इस साइड ही बहती है, ठीक है। पहला स्टेटमेंट सही हो जाएगा इसमें सिर्फ, बाकी नहीं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं 407। कावेरी नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? ये हम लोग ऊपर कर चुके हैं, the sources of Kaveri river, Sahyadri, Brahmagiri hills, Gwaligarh hill या अमरकंटक। तो बहुत ज़्यादा आसान है दोस्तों। कहाँ से बहती है भैया? ब्रह्मगिरी हिल से निकलती है कावेरी नदी। कहाँ से निकलती है? ब्रह्मगिरी हिल से। और ये कहाँ कहाँ बहेगी? कर्नाटक में बहती है, तमिलनाडु में बहती है, केरल में बहती है और पुडुचेरी में बहती है, ठीक है। कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल, पुडुचेरी।
चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं है, एस्चुरी नहीं बनाती? Which of the following river does not make estuary. अब आपको पता है एस्चुरी जो मोस्टली वेस्ट फ्लोइंग नदियाँ ये एस्चुरी बनाती है, नर्मदा, तापी, मांडवी, महानदी। तो समझ गए होगे, बहुत आसान है। महानदी जो है बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है जाके, ये एस्चुरी नहीं, ये डेल्टा बनाती है। ठीक है, काफ़ी आसान प्रश्न था ये। 409 देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन गोदावरी की सहायक नदियां हैं? Which of the following are tributaries of Godavari river? Vansadhara, Indravati, Pranahita या पेन्नार। देखिए दोस्तों, वंशधरा ये तमिलनाडु उड़ीसा में बहती है, और इंद्रावती प्रणहिता ये गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है पहली चीज़। पेन्नार ये आपको पता होगा कर्नाटक से ओरिजिनेट होती है। तो वंशधरा और पेन्नार ये नहीं है, इंद्रावती और प्रणहिता जो है ये गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है। और एक पॉइंट मेरा नोट कर लीजिए, जितनी भारत की नदियां हैं, अब गंगा गंगा की ट्रिब्यूटरी ओल्ड फैशन हो गई, नहीं पूछता, जैसे पेन्नार की पूछ लेगा, वंशधरा की पूछ सकता है, छोटी छोटी नदियों की सहायक नदियां जरूर पूछता है। तो मेरी बस एक रिक्वेस्ट है आपसे, सारी नदियां और उसकी सहायक नदियां जरूर याद कर लेना। एक हफ्ता लीजिए, आराम से उसको अच्छे से नोट्स बना के उसको करिए। study for civil services पे नोट्स चाहे तो मिल जाएंगे, बढ़िया ऐसे रफ में डायग्राम बना लीजिए, ऐसे कौन सी नदी कहाँ मिल रही है, शॉर्ट में 2 से 4 पेज में ऐसे करके बना डालिए, सब हो जाएगा। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, सॉरी मतलब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? Which one of the following is not a tributary of Krishna river? Bhima, Tel, Yerala या तुंगभद्रा। ठीक है, इस टाइप के प्रश्न आपसे पूछता है अमूमन अब एग्जाम में। तो कौन नहीं है कृष्णा की ट्रिब्यूटरी? आपको पता होगा तेल, जोक, ओंग, ये सब किसकी ट्रिब्यूटरी है? महानदी की ट्रिब्यूटरी है ये सब। ठीक है, तेल है, ओंग, जोक है, ये सब। चलिए अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नहर दामोदर नदी से निकाली गई है? Which of the following canal has been taken out from Damodar river? Bisht Doab canal, eastern grey canal, Eden canal या सरहिंद कैनल। ठीक है, दामोदर रिवर छोटा नागपुर प्लेट्यू से निकलती है, छोटा नागपुर प्लेट्यू झारखंड से। अब इससे एक जो कैनाल काटी गई है वो है एडान कैनाल। ठीक है, एडन नहर को इससे काटा गया है, यानी यहीं से ओरिजिनेट होती है, तो यानी सी आंसर इसका सही हो जाना चाहिए। 412 नंबर देखते हैं क्या कह रहे हैं। 412, मुंबई की मीठी नदी निम्नलिखित में से किस झील से निकलती है? Mithi river of Mumbai originates from which of the following lake? Tulsi lake, Vihar lake, both of the above या नन ऑफ द अबव। तो देखिए ये मीठी, मतलब मुंबई की जो मीठी नदी है ये निकलती है विहार झील से। कहाँ से निकलती है? विहार लेक से। याद रखिएगा, Mithi river of Mumbai originate from Vihar lake of Maharashtra. ठीक है, इसको याद रखना। उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित क्षेत्रों में से कौन सबसे अधिक बाढ़ प्रभावित है? Among the following area of UP which is maximum flood affected, western area, eastern area, middle area या नदर्न एरिया। तो बहुत आसान है, देखिए उत्तर प्रदेश ये है, जहाँ का बिहार है, बिहार इधर पड़ता है ना, तो ईस्टर्न साइड यानी है ना, जो बिहार को टच करेगा, तो उत्तर प्रदेश का जो ईस्टर्न एरिया है वो फ्लड अफेक्टेड है। ठीक है, फ्लड अमूमन वहाँ पे देखने को आपको मिलते हैं। चलिए 414 में कह रहा है गलत कथन पहचानिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन।
कपास की खेती के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है। काली मिट्टी नाइट्रोजन कार्बनिक पदार्थों से भरपूर है। काली मिट्टी ह्यूमस से भरपूर होती है, ठीक है। यह उपयुक्त में से कोई नहीं, कौन सा गलत होगा ये बताना है आपको। इंग्लिश में देखें अगर तो black soils are suitable for cotton cultivation, black soils are rich in nitrogen and organic matter, black soils are rich in humus, ठीक है। तो कौन सा गलत है? कोई भी गलत नहीं है, दोनों स्टेटमेंट इसकी सही हो जाएंगी, ठीक है। मतलब कोई भी गलत नहीं, तीनों ही बिल्कुल सही हो जाएंगी। 415 देखते हैं, भारत की लेटेराइट मिट्टी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is regarding laterite soils of India is correct? ये आमतौर पर लाल रंग की होती है, इनमें नाइट्रोजन और पोटाश की प्रचुरता होती है, ये राजस्थान और उत्तर प्रदेश में अच्छी तरह से विकसित हैं। They are generally red in colour, they are rich in nitrogen and potash, they are well developed in Rajasthan and Uttar Pradesh, या ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। कौन सा स्टेटमेंट सही है? देखिए पहला तो सही है, लाल होती है, लाल होती उसका कारण है आयरन जो होता है इसमें रिच होता है, आयरन रिच होती है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, क्या होता है? एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है और आयरन होती है इसमें, ठीक है, लौह बोलते हैं जिसको। नाइट्रोजन पोटाश की प्रचुरता होती है, ये गलत है। और लेटे सॉइल, लेटेराइट सॉइल देखिए आपको यहाँ मिलती है, जो दिख रही है आपको ना लेटेराइट सॉइल ऑरेंज कलर की, ये कोस्टल एरियाज़ में, मतलब वेस्टर्न घाट्स में मिल जाएगी आपको, नॉर्थ ईस्ट में मिल जाएगी। यहाँ राजस्थान वगैरह में थोड़ी मिलती है, राजस्थान वगैरह में आपको ये देखिए कौन सी सॉइल मिलती है, यहाँ पे डेजर्टी सॉइल मिलेगी, है ना। यूपी में तो भैया एलुवियल सॉइल है, ठीक है। तो एक देखिए अलग से क्या कर लीजिए, एक पेज में जहाँ आप नोट्स बनाते होंगे सॉइल, ऐसे करके alluvial soil, black soil, laterite soil, desert soil, इन सब की कॉम्पोजिशन लिख लीजिए, किसमें क्या पाया जाता है ये पूछता है अक्सर, और कौन से राज्य में ये पाई जाती हैं, ठीक है, ये आपसे पूछ सकता है। तो एक सॉइल को अलग से नोट कर लीजिएगा, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, 10-15 मिनट लगेगा, एक पेज में नोट्स बना लीजिए। नोट्स मेकिंग जो कर रहा होगा सिलेक्शन उसका तो होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं ना, नोट्स बहुत ज़रूरी हैं एग्जाम के रिवीजन के लिए। चलिए 416 देखते हैं, निम्न में से किस प्रकार की मिट्टी में न्यूनतम जल धारण क्षमता होती है? Which of the following type of soil has minimum water retention capacity? Loamy soil, clayey loamy soil, loamy sand soil या अलूवियल सैंड सॉइल, ठीक है। देखिए जल धारण क्षमता जो है वो जलोढ़ रेत मिट्टी जो होगी, एलुवियल सैंड होगी जो, उसमें कहाँ से हो पाएगी ना, वो जो वाटर है उसको रिटेन नहीं कर पाती। लोमी सॉइल देखा होगा छिपछिपी होती है थोड़ी, वाटर को रिटेन होल्ड करने की कैपेसिटी जो है इन सब सॉइलों में है। सैंडी सॉइल में एलुवियल वाले नहीं होती है, ज़्यादा देर तक वाटर रिटेंशन नहीं कर पाती हैं। मृदा लवणता और क्षारीयता की समस्या का समाधान है। The solution to the problem of soil salinity and alkalinity is सूखी खेती की विधि, समोच्च खेती, वनीकरण या खेतों में जिप्सम का प्रयोग। Dry farming method, contour cultivation, afforestation या use of gypsum in the field. देखिए अगर सॉइल में सैलिनिटी और अल्कलिनिटी हो रही है तो उसमें आप जिप्सम का यूज़ करिए, सही हो जाएगा, है ना। तो क्या यूज़ करते हैं, जिप्सम का यूज़ करते हैं हम लोग। और देखिए इसको साइंस से भी क्वेश्चन बनाया जा सकता है, जिप्सम का फॉर्मूला आपसे पूछ सकता है तो आपको पता होना चाहिए, C S O four dot two H two. और इसका नाम भी पूछ सकता है तो कैल्शियम सल्फेट, इसको तो क्या बोलते हैं, कैल्शियम सल्फेट और दो लगाना तो डाईहाइड्रेट, ये क्या है? Dihydrate, calcium sulphate dihydrate. चलिए 418 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किसका उपयोग अम्लीय मिट्टी को खेती योग्य बनाने के लिए किया जाता है? Which of the following can be used to make acidic soil cultivable? Gypsum, vegetable compost, calcium या लाइम। ठीक है, जब सॉइल में एसिड कंटेंट बढ़ जाता है, उसका पीएच वगैरह जो है बहुत लगातार गिरने लगेगा, तो अब उसमें लाइम डालिए भाई, है ना, एसिड प्लस बेस न्यूट्रलाइज कर देगा उसको, है ना। तो क्या डालते हैं? लाइम, चूना डालते हैं, क्योंकि ये बेस का काम करता है। तो acid plus base give salt plus water, neutralise reaction इसको बोला जाता है साइंस की भाषा में। चलिए 419 देख लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी चाय के बागान के लिए उपयुक्त होती है? ठीक है, which soil is most suited for tea plantation, मतलब किस टाइप की मिट्टी चाहिए होगी? अल्कलाइन, रेगुर, एसिडिक या अलूवियल, मतलब क्षारी, रेगुर, अम्लीय या जलोढ़। तो काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये भी। देखिए सॉइल की जो हमें कल्टीवेशन करनी होती है उसके लिए पाँच, साढ़े पाँच तक या चार तक पीएच हो तो अच्छा होता है, यानी एसिडिक सॉइल होनी चाहिए। ठीक है, हमें अगर टी प्लांटेशन करना है तो सॉइल एसिडिक होनी चाहिए। 420 देखते हैं, कौन सा सुमेलित है? Which of the following are correctly match? Colorado river, Hoover dam बना हुआ है कोलोराडो रिवर पे, जैम्बेजी रिवर पे करीबा डैम बना हुआ है, नील रिवर पे आसवान डैम बना हुआ है। ठीक है, कौन सा इसमें से सही मैच कर रहा है ये आपको बताना होगा। तो देखिए पहले ही इनके मैं मैप भी दिखा देता हूँ आपको कि कोलोराडो रिवर पे जो होवर डैम बना है, जैम्बेजी पे करीबा डैम, नाइल रिवर पे आसवान डैम, ये हैं तो तीनों सही, पर मैप भी देख लेते हैं। सबसे पहले आपको ये दिख रहा है, देखिए नाइल नदी, ठीक है, और ये आपको दिख रहा है आसवान डैम जो कि कहाँ बना हुआ है, इजिप्ट पे बना हुआ है, ठीक है, और ये लेक नासेर है, लेक नासेर पे बना हुआ है। भाई लेक चाहिए होती है ना, रिजर्वायर चाहिए होता पानी स्टोर करने के लिए, तो आसवान डैम इजिप्ट में है नाइल नदी पे, ठीक है। और दूसरा जो है दिख रहा होगा लेक करीबा है ना, इस पे ही आपका बना हुआ है कौन सा डैम, मतलब यहीं से जैम्बेजी रिवर भी निकलती है, इन दोनों के बीच में बॉर्डर बनाती, करीबा भी है और करीबा डैम बना हुआ है जैम्बेजी रिवर पे, ठीक है। किस पे बना, जैम्बेजी, जैम्बेजी रिवर जिम्बाब्वे और जैम्बिया के बीच में बहती है, ठीक है। और ये आपका हूवर डैम जो कि यूएसए में है, ये कहाँ पे, यूएसए में है हूवर डैम, जो कि कोलोराडो नदी पे बनी हुई है। किस पे देखिए, कोलोराडो नदी पे बनी हुई है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न, फिर से देख लो, Colorado Hoover dam USA Zambezi river पे करीबा डैम बना है जिम्बाब्वे और जाम्बिया के बीच में, नाइल रिवर पे आसवान डैम इजिप्ट में, तीनों ही बिल्कुल सही है। चलिए 421 देखते हैं, global coral reef monitoring network की स्थापना कब की गई? When was the global coral reef monitoring network establish? 2000, 1990, 1945 या 1995? तो global coral reef monitoring network establish हुआ 1995 में। कब हुआ? 1995 में, ठीक है। 422 देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस ग्रह का द्रव्यमान सबसे अधिक है? Which of the following planet has the highest mass? Uranus, Earth, Venus या नेपच्यून, ठीक है, किसका मास सबसे ज़्यादा है? देखिए आपको पहले तो क्रोनोलॉजी पता होगा, मरकरी, फिर वीनस, फिर Earth, Mars, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, ठीक है। तो अगर देखेंगे मास के बारे में तो इनमें से सबसे ज़्यादा मास तो आपको नेपच्यून का देखने को मिलेगा, ठीक है। किसका है? नेपच्यून का। Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, याद रखना।
निम्नलिखित में से किस धातु का अधिकतम प्रतिशत भूपर्पटी में पाया जाता है? The maximum percentage of which of the following metal is found in the earth crust. Iron, calcium, sodium या पोटेशियम। क्या पाया जाता है सबसे ज़्यादा अर्थ क्रस्ट में? देखिए अर्थ के क्रस्ट ये हम लोग ने लेक्चर के स्टार्टिंग में भी देखा था, सियाल यानी सिलिका एल्यूमिनिया जो है, है ना। फिर आपका मेटल है, यहाँ सीमा है, यहाँ पे नाइफे है। तो यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा अर्थ क्रस्ट में आपको इन सब में मिलेगा तो वो आयरन मिल जाएगा, नहीं तो ऐसे सिलिका और एल्यूमिनिया भी मिलेगा अच्छी खासी मात्रा में। कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम के मुकाबले आयरन कई ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भूकंपी जोन तीन के अंतर्गत नहीं आता है? Which of the following state does not come under seismic zone three. तो देखिए जो सीस्मिक जोन है उनको भी एक बार आपको पेज में कहीं मैप बना लीजिए, एग्जाम में पूछता रहता है कि सबसे ज़्यादा सीवर कंडीशन वाले, क्योंकि देख रहे हो लगातार लैंडस्लाइड और भूकंप का कंटिन्यू न्यूज़ बना हुआ है, तो इस पर सवाल आप फाइव स्टार बना के पूछ सकते हो, मतलब आ सकता है ये सवाल। तो कौन आएगा? पंजाब, उड़ीसा, दिल्ली, गुजरात में सीस्मिक जोन थ्री में। देखिए सीस्मिक जोन थ्री में आता है दिल्ली। अब चलिए पहले मैं मैं आपको दिखा के समझाता हूँ। देखिए जैसे भारत में सीस्मिक जोन्स का मैप है, आप देख सकते हो लो रिस्क जोन दो होता है, मॉडरेट रिस्क जोन तीन होता है, हाई रिस्क चार है और बहुत ज़्यादा हाई रिस्क पाँच होता है। तो ऑब्वियसली जहाँ पे बहुत ज़्यादा हिमालयाज़ हैं, जैसे नॉर्थ ईस्ट है, ये है आपका उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश वगैरह, जम्मू कश्मीर का कुछ पार्ट, ये सब आते हैं आपके पाँच में, मतलब हाई रिस्क में। कच्छ जो है गुजरात का, ये भी हाई रिस्क में आता है। लो रिस्क में जो सेंट्रल इंडिया है बहुत स्टेबल है, ये अरावलीज वगैरह पर्वत बहुत स्टेबल होता है, तो ये लो रिस्क में आता है, ठीक है। और जहाँ तक ये हिमालयाज फैले हुए हैं, ये दिख रहा है आपको, ये आता है आपके हाई रिस्क जोन में। और हिमालयाज के थोड़ा सा नीचे जैसे यूपी, पंजाब, ये सब मॉडरेट रिस्क में आ जाते हैं, सिंपल सी चीज़ है। यहाँ पे जो वेस्टर्न घाट वगैरह हैं, महाराष्ट्र वगैरह, ये सब मॉडरेट रिस्क में। लो रिस्क बस इतना याद रखो, जो बीच में लैंड है वो सब लो रिस्क में। तो मल्टीपल टाइम इसको देख लेना, थोड़ा ये सवाल आपसे पूछ सकता है मैचिंग में भी, कौन सा एरिया लो रिस्क में है, मॉडरेट में, हाई में है, ठीक है। आसान होता है, हल्का सा मैप देख के ऑब्जर्व कर लो एक जगह। देखो कारण क्या होता है भूलने का, अभी आपको सब पढ़ लिया, दस दिन बाद जब आपसे पूछो भूल जाओगे, उसका कारण होता है आप रिवीजन नहीं करते हो। तो जो पढ़ रहे हो कोशिश करा करो तीसरे चौथे दिन उसको रिवाइज करा करो, ठीक है, और एक जगह नोट कर लिया करो। चलिए आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं। निम्नलिखित में से गलत विकल्प का चयन करना है, नाम है और उसका उच्चतम बिंदु है। बहुत ही अच्छा सवाल है, देखिए एक ही प्रश्न में आपको सारे माउंटेन्स मिल जाएंगे, ठीक है। इनमें से गलत कौन सा है आपको सिंपल सा ये पहचानना होगा। जैसे रॉकीज, जो कि रॉकी आपको पता है यूएसए में, इसका सबसे उच्चतम पर्वत यानी highest mountain Mount Elbert. Alps, इसका सबसे हाईएस्ट पर्वत अल्प्स। ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, इसका सबसे हाईएस्ट पर्वत माउंट मैकिनले। और काकेसस माउंटेन, इसका सबसे हाईएस्ट पर्वत माउंट एल्ब्रूस। तो कौन सा गलत है?
देखिए यहाँ पे बहुत ही आसान है, great dividing range mount McKinley, ये गलत हो गया, क्योंकि ग्रेट डिवाइडिंग रेंज का सबसे ऊंचा पर्वत है माउंट कोसाजीकू। क्या है? माउंट कोसाजीकू, याद रखिएगा। सबसे हाईएस्ट पर्वत है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज, जो कि कहाँ पे है ग्रेट डिवाइडिंग रेंज भाई? यूएसए में, ओ सॉरी ऑस्ट्रेलिया में है। इसका सबसे ऊंचा पर्वत माउंट कोसाजीकू है। बाकी रॉकी का माउंट अल्बर्ट, अल्प्स का माउंट ब्लैंक, काकेसस का माउंट एल्ब्रूस, ये सब सही हो जाएंगे, ठीक है। तो ये था आज का लेक्चर दोस्तों, तो मिलते हैं कल के लेक्चर में बहुत ही जल्द, बस तीन लेक्चर ये खत्म होने वाला है। कमेंट बॉक्स में फिर मुझे बताइएगा साइंस या हिस्ट्री क्या करना चाहते हो आप।